बच्चों, हमने देखा है कि कोई भी व्यापारी जब व्यापार करता है तो वो हमेशा ये चाहता है कि जिस भी माल को, जिस वस्तु को वो बेचे, उसकी उसका जो मूल्य है, उसका उसकी जो राशि है वो तुरंत उसको प्राप्त हो जाए। या फिर अगर वो अपने व्यापार को बढ़ाना चाहता है तो कई बार वो उधार व्यापार या उधार व्यवहार भी करता है, लेकिन फिर भी एक उसकी संभावना बनी रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा वो नगद क्रय विक्रय करे, उधार क्रय विक्रय में ना जाए। कि इसका एक कारण ये है कि उधार की गई विक्रय की जो राशि होती है उसके मिलने या ना मिलने की कोई पूरी की पूरी संभावना नहीं होती, यानी कि डाउटफुल कंडीशन बनी रहती है कि वो राशि मिलेगी कि नहीं मिलेगी। अब ऐसी कंडीशन में कोई भी व्यापारी ये तो चाहेगा कि व्यापार को बढ़ाने के लिए वो नगद के साथ साथ उधार विक्रय भी करे, लेकिन अपने उधार किए गए व्यवहारों को वो कैसे सुरक्षित रखे? और इन्हीं असंभावनाओं के कारण कई बार कई व्यापारियों का जो व्यापार होता है वो कम होने लगता है, धीमा होने लगता है, यानी कि पिछड़ने लगता है। तो इन सब समस्याओं को दृष्टिगत रखते हुए कुछ ऐसे प्रपत्र, कुछ ऐसे विलेख का जन्म हुआ जिससे व्यापारी स्वतंत्र होकर बिना डर, बिना भय के उधार व्यापार व्यवहार कर सकता है। इन्हीं प्रपत्रों को विनिमय साध्य विलेख का नाम दिया गया, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का नाम दिया गया। हालाँकि बहुत सारे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, कुछ ऐसे प्रपत्र होते हैं जो उधार किए गए व्यवहारों को सुरक्षित रखते हैं, लेकिन फिलहाल यहाँ पर हम तीन तरह के विनिमय साध्य विलेख के बारे में जानेंगे, जिनमें पहला है विनिमय विपत्र Bill's of Exchange, दूसरा है प्रतिज्ञा पत्र प्रोमिसरी नोट और तीसरा है हुंडी। हालाँकि इनके अलावा बहुत सारे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, लेकिन तीन के बारे में हम यहाँ जानेंगे। और इससे अभी महत्वपूर्ण बात यह कि इनमें सबसे जो महत्वपूर्ण प्रपत्र होता है वो होता है विनिमय विपत्र, जिसके बारे में हम इस पूरे अध्याय में पढ़ेंगे। तो आइए सबसे पहले जान लें कि विनिमय विपत्र होता क्या है। विनिमय विपत्र को अगर हम सीधे साधारण शब्दों में समझें तो विनिमय विपत्र एक ऐसा लेख है, एक ऐसा प्रपत्र है जो विक्रेता के द्वारा लिखा जाता है। किसको? क्रेता को। आ, विक्रेता जो होता है वो लेखक कहलाता है क्योंकि वो विपत्र को लिखता है, और क्रेता जो होता है वो स्वीकर्ता कहलाता है क्योंकि वो स्वीकृत करता है। इस बात की स्वीकृति देता है कि वो एक निश्चित धनराशि जो कि उधार व्यवहार में प्रयोग में लाई गई है, बेचा गया है उधार माल, वो निश्चित समय के बाद विक्रेता को यानी कि लेखक को दे देगा, भुगतान कर देगा। इस बात की वो गारंटी, वो अपनी स्वीकृति देता है कि मैं दूंगा।
तो ये सारी बातें जिस प्रपत्र में लिखी हुई होती है उन्हें हम कहते हैं विनिमय विपत्र। तो विनिमय विपत्र, विनिमय साध्य विलेख लगभग एक ही अर्थ में हम इसका प्रयोग करते हैं। आइए कुछ परिभाषाओं के आधार पर हम इन्हें और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करें।
भारतीय विनिमय साध्य विलेख अधिनियम 1881 की धारा पाँच के अनुसार विनिमय विपत्र एक शर्त रहित लिखित आज्ञा पत्र है, जिस पर लिखने वाले के हस्ताक्षर होते हैं, जिसमें विपत्र का लेखक किसी व्यक्ति विशेष यानी स्वीकर्ता को आज्ञा देता है कि वह एक निश्चित राशि स्वयं उसे या उसकी आज्ञानुसार किसी अन्य व्यक्ति को अथवा पत्र के वाहक को कर दे।
तो हमने देखा कि विनिमय विपत्र और विनिमय साध्य विलेख क्या है। अब हम सीधे सरल शब्दों में देखें तो वास्तव में विनिमय विपत्र एक शर्त रहित लिखित आज्ञा पत्र है, जिसमें लिखने वाले के हस्ताक्षर होते हैं और वो स्वीकर्ता यानी जिसको वो माल बेचे रहता है क्रेता से, उससे प्राप्त करता है। पक्षकारों के आधार पर इसको और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करें तो एक उदाहरण हम देखेंगे। मान लो अ ने ब को पाँच हजार रुपए का माल बेचा। सबसे पहले हमको विनिमय विपत्र से संबंधित प्रश्नों में ये देखना होता है कि किसने किसको माल बेचा, क्योंकि माल का जो विक्रेता होता है वो विपत्र को लिखता है और क्योंकि वो विपत्र को लिखता है इसलिए वो लेखक यानी कि ड्रॉवर कहलाता है। और विपत्र का जो क्रेता होता है, जैसे कि यहाँ पर बी है, क्योंकि वो विपत्र पर स्वीकृति देता है, ए ने यानी लेखक ने यानी विक्रेता ने जो विपत्र लिखा, बी यानी कि क्रेता उस पर स्वीकृति देगा। क्या स्वीकृति देगा? कि आपने इस विपत्र में जो भी चीज़ें लिखी हुई हैं उनको मैं मानता हूँ और इस निश्चित समय के बाद निश्चित धनराशि यानी जो भी विपत्र में लिखी गई है उस धनराशि का भुगतान मैं करूँगा। इस बात की स्वीकृति देकर उस विपत्र को वापस लेखक को वो कर देता है। तो यहाँ दो पक्षकार हुए, जो विक्रेता होता है विपत्र को लिखता है लेखक, जो क्रेता होता है विपत्र पे स्वीकृति देता है यानी कि स्वीकर्ता। किसी भी प्रश्न को हल करने से पहले इस अध्याय में हमको जाने से पहले सबसे पहले तो ये जानना होगा कि लेखक क्या है और स्वीकर्ता क्या है। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि विक्रेता ही लेखक होता है क्योंकि वो विपत्र लिखता है और क्रेता ही स्वीकर्ता होता है क्योंकि वो उस विपत्र को स्वीकार करता है। तो इससे हम इस बात पे पहुंचते हैं कि विनिमय विपत्र जो होता है उसके दो पक्षकार होते हैं, एक लेखक और दूसरा स्वीकर्ता। अब आइए साथ ही साथ कुछ ऐसे टॉपिक्स को, कुछ ऐसे शब्दावली को भी लेते चले जो इस पूरे अध्याय के अंतर्गत हमको सुनने को मिलेगी, तो संक्षिप्त में हम उसके अर्थ को जानते चले।
सबसे पहले हमने विनिमय विपत्र के अर्थ को देखा। अब हम देखेंगे कि लेखक, स्वीकर्ता और आदाता यानी कि इसके तीन संबंधित पक्षकार कौन-कौन से हैं। तो लेखक के बारे में हमने जाना जो विपत्र लिखता है यानी कि विक्रेता। स्वीकर्ता के बारे में हमने जाना जो विपत्र को स्वीकृत करता है यानी क्रेता, जिसे हम आहार्य भी कहते हैं। और तीसरा जो होता है वो होता है अदाता या फिर प्राप्तकर्ता, यानी विपत्र में लिखी हुई राशि को जो प्राप्त करता है वही व्यक्ति अदाता या प्राप्तकर्ता कहलाता है। जनरली लेखक ही यानी कि विक्रेता ही विपत्र की राशि को प्राप्त करता है, लेकिन कुछ एक कंडीशन में जब विपत्र को का बेचान कर दिया जाता है तो विपत्र किसी और के पास चले जाता है। तो क्या है बेच-, बेचान और कैसे किया जाता है इंड्रोजमेंट, इसको हम आगे विस्तार से जानेंगे। फिलहाल हमको यहाँ ये जान लेना जरूरी है कि इसके तीन पक्षकार कौन-कौन से होते हैं। आगे हम देखें तो हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा विपत्र के प्रकार, यानी देशी बिल और विदेशी बिल। तो देशी बिल यानी कि आ, जिस विपत्र का लेखक और स्वीकर्ता दोनों एक ही देश के होते हैं, वो जो बिल होता है, वो जो विपत्र होता है वो देसी विपत्र या देसी बिल कहलाता है। दूसरा हमको सुनने को मिल सकता है विदेशी बिल। तो विदेशी बिल यानी कि जिसमें लेखक और स्वीकर्ता अलग-अलग कंट्रीज के होते हैं, अलग-अलग देशों के होते हैं, वो जो विपत्र होते हैं वो विदेशी बिल कहलाते हैं। एक शब्द आ सकता है व्यापारिक बिल, ट्रेड बिल। रोजमर्रा की जिंदगी में जो भी व्यवहारिक व्यापारी करता है, दिन प्रतिदिन में वो जो भी लेखा जोखा उधार क्रय विक्रय का करता है, वो सारे जो बिल होते हैं वो व्यापारिक बिल के अंतर्गत, ट्रेड बिल के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हम देख-, देखेंगे दर्शनी बिल। देख, अ, देखने से ही जिसका भुगतान हो जाए, यानी कि जब भी वो प्रस्तुत किया जाए उस समय तुरंत उस विपत्र पर जो भी धनराशि निश्चित की गई है उसका भुगतान हो जाए। कहने का अर्थ यह है कि पूर्व निर्धारित कोई समय या कोई निश्चित समय इस-, इसमें नहीं होता है, जब वो प्रस्तुत किया जाए तब उस पर भुगतान किया जाना जरूरी होता है। तो इस तरह का जो ये बिल होता है वो दर्शनी बिल कहलाता है। नेक्स्ट हम यहाँ पर एक शब्दावली देखेंगे, मियादी बिल। मियाद समय, जिसका समय जो होता है वो पूर्व निश्चित होता है, पहले से ही विक्रेता लिख देता है, क्योंकि वो लेखक होता है, विपत्र में लिख देता है कि मैंने आपको इतने रुपए का माल बेचा है, आप इस अवधि के बाद मुझे इतनी धनराशि का भुगतान करेंगे। जैसे मान लीजिए ए ने बी को तीन हजार रुपए का माल बेचा, उसने बी पर तीन माह की अवधि का एक विपत्र लिखा। अब अगर ये जो माल है ये एक जनवरी 2020 को बेचा गया हो तो हम ये मान लेंगे कि जनवरी, फरवरी और मार्च एंड यानी इसको मार्च के एंड तक किसी भी हालत में इस बिल में जो भी राशि दी गई है उसका भुगतान स्वीकर्ता को करना होगा। मियाद, समय, एक समय की सीमा, समय की सीमा की समाप्ति के पहले स्वीकर्ता जो है उसको धनराशि का भुगतान विक्रेता यानी कि लेखक को करना होगा। तो इस तरह से निश्चित अवधि, निर्धारित अवधि के जो विपत्र होते हैं वो मियादी विपत्र के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखते हैं वाहक बिल। वाहक बिल यानी जिसका भुगतान प्रस्तुतकर्ता को करना होता है। जब भी वो आपके सामने प्रस्तुत कर दे, जब भी आपके सामने ला दे, जिसके पास वो विपत्र हो, जिसके पास वो विपत्र हो वही वो उस विपत्र का स्वामी होगा। और जब वो प्रस्तुत करेगा बिल आपके सामने यानी कि स्वीकर्ता के सामने, तो कोई भी व्यक्ति हो, उस व्यक्ति को विपत्र में जो राशि दी गई है उसका भुगतान स्वीकर्ता को करना ही होगा। एक शब्दावली हमको सुनने में मिलेगी, आदेशित बिल, आदेश बिल। नाम से स्पष्ट हो जाता है कि ऐसा विपत्र होगा जिसमें विपत्र की राशि का भुगतान करने के लिए किसी व्यक्ति विशेष को आदेशित किया जाएगा कि आप विपत्र में लिखे हुए इस व्यक्ति को विपत्र की राशि का भुगतान कर दीजिए, इस तरह से आदेश दिया जाएगा। तो अगर किसी को आदेशित करके कोई विपत्र लिखा जाता है, किसी को भुगतान के लिए आदेशित करके कोई विपत्र लिखा जाता है, तो वो आदेशित बिल या आदेश बिल के अंतर्गत आता है। वैसे ही हम यहाँ पे देखते हैं प्राप्य विपत्र, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है ये प्राप्य विपत्र। पूरे विनिमय विपत्र के चैप्टर की जान है। अगर हम देखें तो प्राप्य विपत्र क्या है, देय विपत्र क्या है, ये हमको जरूर मालूम होना चाहिए। इसके पहले भी हमने कई जगह लेखांकन समीकरण में देखा कि प्राप्य विपत्र के अंतर्गत जब हम लेखांकन समीकरण बनाते थे तो प्राप्य विपत्र को हम संपत्ति मानते थे। आ, अब ये सोचने की बात है कि वो क्यों संपत्ति है, क्या है प्राप्य विपत्र यानी कि बिल्स रिसीवेबल। लेखक जो होता है वो विपत्र को लिखता है और स्वीकर्ता से वो स्वीकृत कराकर वापस अपने पास ले लेता है। तो जिस विपत्र पर स्वीकृति प्राप्त करके वो अपने पास ले लेता है वो उसके लिए प्राप्य विपत्र यानी बिल्स रिसीवेबल हो जाता है। क्यों रिसीवेबल? उस पे उसको भविष्य में भुगतान प्राप्त करना है, पैसा उस विपत्र पे मिलना है, इसलिए वो उसकी संपत्ति हो जाती है। इसका जस्ट अपोजिट देय विपत्र, हम दोनों को साथ साथ समझे, कंपेयर करें तो बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। इसका जस्ट अपोजिट देय विपत्र, स्वीकर्ता जिस विपत्र पर अपनी स्वीकृति प्रदान करता है, उसमें भविष्य में उसको विपत्र की राशि का भुगतान करना होता है, देय बिल होता है, देय विपत्र होता है, इसलिए देय विपत्र को हम दायित्व मानते हैं। हमने जब ट्रायल बैलेंस बनाया तो हमने देखा प्राप्य पत्र को हम संपत्ति में लिखते थे, देय विपत्र को हम दायित्व में लिखते थे। हमने ये देखा कि प्राप्य पत्र संपत्ति होता है, देय विपत्र दायित्व होता है, लेकिन क्यों होता है, कैसे होता है, वो हमने यहाँ पर समझा। एक उदाहरण के साथ हम इसको और अच्छे से समझने का प्रयास करें। मान लीजिए ए ने बी पर तीन माह की अवधि का पाँच हजार रुपए का एक विपत्र लिखा जिस पर बी ने स्वीकृति प्रदान की। अब यहाँ पर दो पक्षकार हैं, ए और बी। ए ने विपत्र लिखा यानी ए कौन है? लेखक। बी ने विपत्र पर स्वीकृति दी यानी बी कौन है? स्वीकर्ता। अब यहाँ पर ये जो विपत्र लिखा गया है ये ए के पास स्वीकृत होके आया है और भविष्य में ए जो कि विक्रेता है इस विपत्र पर राशि प्राप्त करेगा, तो यही विपत्र ए के लिए प्राप्य विपत्र यानी कि बिल्स रिसीवेबल कहलाएगा। लेकिन यही विपत्र बी के लिए यानी कि स्वीकर्ता के लिए देय विपत्र कहलाएगा, क्योंकि उसको इस पर धनराशि देनी है, इसलिए बी के लिए वो देय विपत्र है, उसका दायित्व है। लेकिन ए यानी कि विक्रेता यानी कि लेखक को इस विपत्र पर धनराशि प्राप्त करनी है, इसलिए वो उसको प्रा-, उसका प्राप्य विपत्र यानी कि संपत्ति कहलाएगा। तो ये तो हमने बात की प्राप्य विपत्र और देय विपत्र की। ज़्यादातर जब हम विनिमय विपत्र से संबंधित प्रश्नों को हल करेंगे तो ये सारी शब्दावली उसके अंतर्गत आएगी। कुछ एक शब्दावली को आगे हम और डिटेल से जानेंगे। फिलहाल हम विनिमय साध्य विलेखों के एक अगले पत्र यानी कि प्रतिज्ञा पत्र की बात करें। प्रतिज्ञा पत्र यानी कि प्रोमिसरी नोट एक विनिमय साध्य विलेख है। ये तो हमने जाना कि ये भी एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, जैसे कि विनिमय विपत्र है। अब वास्तव में ये एक ऐसा प्रलेख है जिसमें लेखक एक निश्चित राशि के शर्त रहित भुगतान का वचन एक निश्चित व्यक्ति को एक निश्चित समय के पश्चात देता है। लगभग विनिमय विपत्र के जैसा ही है, लेकिन आ, क्योंकि ये शर्त रहित होता है, आ, भुगतान का वचन दिया जाता है, इसलिए इसको प्रतिज्ञा पत्र भी कहा जाता है। और एक महत्वपूर्ण बात यह कि जब ये निश्चित समयावधि समाप्त होने के बाद जब भी ये प्रस्तुत किया जाता है तो जो देयता जो है, जिसको देना है इस पत्र पर भुगतान, इस प्रतिज्ञा पत्र पर, उसको वो प्रतिज्ञा पत्र पर भुगतान कर देता है। बहुत ज़्यादा डिटेल में हम इसके बारे में न जानकर इसको यहीं पर ख़त्म करेंगे, क्योंकि फ़िलहाल इस पूरे अध्याय में हम विनिमय विपत्र के बारे में पढ़ेंगे।
एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर और देखने को मिलेगी अनुग्रह दिवस की, डे ऑफ ग्रेस। अनुग्रह यानी कि निर्धारित जो तिथि है, अगर उस तिथि तक स्वीकर्ता जो है वो विपत्र की राशि का भुगतान नहीं कर पाता है तो उसको तीन दिन की रियायत और दे दी जाती है। अलग-अलग कंडीशन में ये रियायत जो है उसकी कैलकुलेशन की कैसे तीन दिन कैलकुलेट किया जाए वो अलग-अलग होती है, जिसे आगे हम और अधिक विस्तार से जानेंगे। तो फिलहाल हमने जाना कि विनिमय साध्य विलेख के अंतर्गत विनिमय विपत्र क्या है, प्रतिज्ञा पत्र क्या है। जब हम विनिमय विपत्र को विस्तार से जानना शुरू करेंगे तो किन-किन शब्दावली का प्रयोग किया जाएगा। अब क्योंकि हमारा पूरा फोकस विनिमय विपत्र यानी कि Bill's of EXCHANGE पे है, तो ये जान लेते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन से विशेषताएं होती हैं और इन्हीं विशेषताओं के आधार पर हम इसके अर्थ को और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करें। तो इसकी सबसे पहली विशेषता तो ये है कि ये लिखित होता है। हमने इसके अर्थ में भी देखा, परिभाषा में भी देखा कि एक लिखित पत्र है जो कि विक्रेता के द्वारा लिखा जाता है। ओरली या मौखिक ये बोल देना कि तुम मुझे निश्चित समय के बाद इस अमुक धनराशि का भुगतान करना, इस तरह की चीज़ें इसमें नहीं होती। इसका लिखित होना बहुत आवश्यक है, ये इसकी एक महत्वपूर्ण विशेषता है। दूसरी एक विशेषता इसकी ये है कि शर्त रहित होता है, इसमें किसी प्रकार की शर्त नहीं होती है, केवल निर्धारित अवधि बता दी जाती है और निर्धारित राशि बता दी जाती है। तीसरी विशेषता इसकी ये होती है कि इसमें लेखक के हस्ताक्षर होना बहुत जरूरी है। अभी आगे चलकर जब हम विनिमय विपत्र के नमूने पर एक नज़र डालेंगे तो हम देखेंगे कि कहाँ पर विपत्र का लेखक हस्ताक्षर करता है और किन-किन पक्षकारों के हस्ताक्षर विपत्र में कहाँ-कहाँ पर होते हैं। अगली इसकी विशेषता ये है कि इसमें दो पक्षकार होते हैं। हमने देखा कि कोई भी विनिमय पत्र उसके दो पक्षकार होते हैं, लेखक और स्वीकर्ता। लेखक जो विपत्र को लिखता है यानी कि माल का विक्रेता, और स्वीकर्ता जो विपत्र को स्वीकार करता है यानी कि माल का क्रेता। अगली इसकी विशेषता ये है कि इसमें स्वीकृति आवश्यक है। हमने प्रश्न अभी कुछ उदाहरण के तौर पर देखे तो हमने देखा कि एक व्यापारी जो है, विक्रेता व्यापारी जो है वो क्रेता व्यापारी को विपत्र लिख रहा है और क्रेता व्यापारी जो है उस विपत्र पर अपनी स्वीकृति प्रदान करके विक्रेता व्यापारी को वापस दे दे रहा है। तो ये जो स्वीकृति है ये विनिमय विपत्र कहलाने की अनिवार्य शर्त है। कोई भी विपत्र तभी विनिमय विपत्र कहलाएगा जबकि क्रेता ने उस पर अपनी स्वीकृति दी हो कि हाँ, विक्रेता ने जो भी चीज़ें इसमें लिखी है, जो भी धनराशि लिखी है, जो भी समय लिखा है, मैं उसको स्वीकार करता हूँ और उतने समय के पश्चात उतनी राशि का भुगतान करने के लिए मैं तैयार हूँ, तो तभी ये जो विपत्र होता है वो विनिमय विपत्र कहलाएगा।
एक महत्वपूर्ण विशेषता इसकी है कि इसमें राशि और अवधि जो होती है वो निश्चित होती है। जैसे कि कुछ प्रश्नों भी में, में भी हमने देखा कि निश्चित अवधि दी गई होती है कि कितनी अवधि के पश्चात या कितनी अवधि के अंदर विपत्र की राशि का भुगतान स्वीकर्ता के द्वारा किया जाना है। और दूसरी महत्वपूर्ण बात कि निश्चित राशि दे दी गई होती है कि कितनी राशि का भुगतान स्वीकर्ता के द्वारा किया जाना है। अब निश्चित अवधि के बारे में हम ये भी जान लें कि कई बार ऐसी कंडीशन आती है कि स्वीकर्ता उस निश्चित अवधि में जो कि विलेख में लिखी गई है उस पर भुगतान नहीं कर पाता, तो कुछ इसकी अपनी अलग कंडीशन, अलग शर्तें होती हैं। कई बार उस पर ब्याज लगाया जाता है, आ, समय से पूर्व भी भुगतान के कुछ अपने अलग कंडीशंस होती हैं जिन जिनको हम क्रियात्मक प्रश्नों के अंतर्गत देखेंगे। एक इसकी विशेषता ये होती है कि मांग पर देय होना होता है, यानी कि प्रस्तुत करना अनिवार्य होता है। हमने पहले भी देखा कि विपत्र जो है उसका प्रस्तुतकर्ता जो है वही उसकी राशि प्राप्त करता है, यानी कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि विपत्र को प्रस्तुत करना जरूरी है। तो ये इसके कुछ विशेषताएं हैं जिसके आधार पर हम इसको और अधिक अच्छे से समझ सकते हैं। तो आइए विनिमय विपत्र के नमूने को देखें और उसके आधार पर हम जानें कि विनिमय विपत्र के अंतर्गत किन-किन बिंदुओं का उल्लेख किया जाना जरूरी होता है। तो यहाँ पर हम विनिमय विपत्र का ये नमूना देख रहे हैं, जिसमें हम देख रहे हैं कि इस विपत्र में दाहिनी ओर यहाँ पर स्थान लिखा गया है, जिस स्थान पर लेखक रहता है, लेखक के रहने के स्थान को यहाँ पर दर्शाया जाता है। फिर हम देख रहे हैं कि स्थान के ठीक नीचे में हमने दिनांक लिखा हुआ है कि किस तिथि को विपत्र लिखा जा रहा है। उसके बाद थर्ड हम देखते हैं कि अवधि कहाँ लिखी जाए, तो अवधि जो होती है विपत्र के भुगतान की वो मुख्य पृष्ठ यानी मेन उसका जो पेज होता है बीचों बीच आप यहाँ पे देख रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पर लिखा गया है कि एक हज़ार रुपये की राशि का भुगतान तीन माह के भीतर किया जाना सुनिश्चित किया जाए। तो मुख्य भाग जो होता है वो अवधि और राशि का होता है। हम यहाँ पे आप देख रहे हैं कि राशि जो है वो अंकों में होती है और बाईं ओर यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ऊपर के कोने में बाईं ओर राशि को हमने लिखा हुआ है। साथ ही हम यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ प्रतिफल हेतु एक महत्वपूर्ण शब्द जिसको हमको नोट करना है, प्रतिफल हेतु। स्पष्ट रूप से यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रतिफल हेतु भुगतान किया जाना है, यानी कि इसका अर्थ ये है कि जो व्यवहार जिसके लिए ये विपत्र लिखा जा रहा है वास्तव में वो व्यवहार हो चुका है, यानी उस माल या सेवा की बिक्री की जा चुकी है और अब उसके प्रतिफल के लिए इस विपत्र को लिखा गया है।
तो ये और उसके बाद फिर हस्ताक्षर आप देख रहे हैं कि विपत्र के दाहिने कोने में, दाहिने कोने में हम देख रहे हैं कि लेखक अपना हस्ताक्षर करता है। उसके बाद हम देख रहे हैं कि ऋणी या देनदार जो होता है उसका पता लिखा गया होता है और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि विपत्र में के अंत में बाईं तरफ जो स्वीकर्ता है या देनदार है उसका हस्ताक्षर यहाँ पर किया गया होता है। और साथ में स्वीकृति के लिए जो है वो मुख पृष्ठ पर दो प्रकार की स्वीकृति दी गई होती है। एक सामान्य स्वीकृति होती है और दूसरी सशर्त स्वीकृति होती है, जिसके बारे में हम आगे जानेंगे। फिलहाल हम देख रहे हैं कि किस तरह विनिमय विपत्र जो होता है उसका प्रारूप तैयार किया जाता है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि स्वीकृति के आधार पर किन दो भागों में इसे बांटा गया है। स्वीकृति के आधार पर हम देखते हैं कि एक तो सामान्य स्वीकृति वाले बिल होते हैं जिसमें किसी प्रकार के शर्त के बिना स्वीकृति दी जाती है, जो शर्त रहित होते हैं। और दूसरे होते हैं विशेष स्वीकृति, यानी जिसमें शर्त के अंतर्गत किसी शर्त को रखकर स्वीकृति दी जाती है। अब हम देखें विनिमय विपत्र के भुगतान की तिथि। हमने विनिमय विपत्र के बारे में जाना कि एक निश्चित अवधि के लिए लिखा जाता है। दूसरा हमने देखा कि अनुग्रह दिवस भी एक शब्द होता है जो तिथि या भुगतान तिथि से संबंधित होता है। अब हम देखेंगे कि इस भुगतान तिथि की कैलकुलेशन कैसे करते हैं। तो अगर तो विपत्र दर्शनी है तो हमने पहले भी देखा कि जब वो प्रस्तुत करेगा, आपके सामने लाएगा तो उसको भुगतान करना है, चाहे वो कोई भी तिथि हो। लेकिन ये जो कैलकुलेशन वाली हम बात कर रहे हैं ये तब आती है जो विपत्र है वो मियादी हो, समय अवधि के आधार पर निर्धारित किया गया हो कि कब उस विपत्र का भुगतान किया जाना है। तो इससे संबंधित कुछ अपने नियम कानून होते हैं, आइए उसको जानें। एक तो जो तिथि के अनुसार जब विपत्रों का भुगतान होता है तो जिस तिथि को विपत्र का भुगतान किया जाना था फाइनल लास्ट डेट, उससे तीन दिन की एक्स्ट्रा रियायत दे दी जाती है किसी कंडीशन में। यही जो तीन दिन की एक्स्ट्रा जो समयावधि दी जाती है, जो अतिरिक्त रियायत दी जाती है, इसी तीन दिन की रियायत को अनुग्रह दिवस कहा जाता है। यहाँ पर ये जो मियादी विपत्र है, ये जिस तिथि को भुगतान देय होता है उसे हम परिपक्वता तिथि या देय तिथि या फिर ड्यू डेट कहते हैं। लेकिन जब इसको ज्ञात करना होता है, इसमें अनुग्रह दिवस कैलकुलेट करना होता है या भुगतान की तिथि ज्ञात करनी होती है, तो कुछ एक नियम हम यहाँ पे फॉलो करते हैं, जिसमें पहला नियम ये है, अगर विपत्र में किसी प्रकार की किसी अवधि का कोई उल्लेख नहीं है तो उसकी गणना किस तिथि से की जाए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि विपत्र की जो गणना है लिखने के दिनांक से ही की जाती है।
एक उदाहरण के तौर पर हम देखते हैं कि ए ने 1 जनवरी 2020 को ए ने बी पर तीन माह की अवधि का एक विपत्र लिखा। अब तीन माह की अवधि का विपत्र लिखा, हम कैसे कैलकुलेशन करें, कब से कब तक का लिखा, क्या किया, तो जब विपत्र लिखा गया उसी डेट से हम तीन माह कैलकुलेट कर लेंगे, यानी जनवरी, फरवरी और मार्च हम तीन माह मान लेंगे। दूसरी कंडीशन बनती है, यदि विपत्र में स्पष्ट किया गया है कि विपत्र की अवधि को विपत्र स्वीकार होने के दिनांक से गिना जाता है। अगर दूसरी कंडीशन ये है कि अगर विपत्र में अवधि को स्पष्ट किया गया है तो भाई जो अवधि स्पष्ट की गई है उसके आधार पर हम गिन लेंगे, और जहां पर वो अवधि समाप्त होती है उससे तीन दिन एक्स्ट्रा हम उसको अनुग्रह दिवस दे देंगे। जैसे कोई विपत्र की अवधि अगर मान लीजिए इकतीस जनवरी को समाप्त होती है तो हम तीन दिन की एक्स्ट्रा उसको मोहलत दे देंगे, यानी कि एक दो तीन हम एक्स्ट्रा छोड़ देंगे और चार फरवरी को हम उसकी भुगतान की अवधि मान लेंगे अनुग्रह दिवस कैलकुलेट करने के बाद। तीसरी एक कंडीशन यहाँ हम देखते हैं कि परिपक्वता तिथि यानी कि देय तिथि ज्ञात करने के लिए कैसे जोड़ा घटाया जाए। यहाँ पर हम देखते हैं कि अगर विपत्र जिस तिथि को उसकी देय तिथि बन रही है उस तिथि से तीन दिन हमको जोड़ना है अनुग्रह दिवस, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि छुट्टी पड़ जाती है, आ, कोई गवर्नमेंट हॉलीडे पड़ जाता है या फिर आकस्मिक अवकाश हो जाता है, तो हम कैसे करें, तो आ, किस कंडीशन को फॉलो करें। तो हमको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि ऐसे कंडीशन में अगर रविवार है, सार्वजनिक अवकाश है, तो इस कंडीशन में जिस तिथि को वो देय हो रहा है, ड्यू हो रहा है, उसके एक दिन पहले ही हम ड्यू मान लेंगे। एक उदाहरण के तौर पर हम इसको अच्छे से समझें। मान लीजिए एक विपत्र 17 सितंबर को 10 दिन की अवधि के लिए लिखा गया। अब सत्रह सितंबर को लिखा गया, 10 दिन की अवधि के लिए लिखा गया, तो 17 प्लस 10 यानी कि 27 तारीख को इसकी ड्यू डेट देय तिथि होनी थी। हम इसमें प्लस कर देते हैं तीन दिन अनुग्रह दिवस को, तो इसकी ड्यू डेट क्या हो गई, 30 सितंबर। तो 30 सितंबर को हमको इसको भुगतान करना है। लेकिन मान लीजिए 30 सितंबर को पड़ रहा है संडे, तो हम इसको एक दिन पहले ही इसकी ड्यू डेट मान लेंगे, यानी कि हम सैटरडे को 29 सितंबर को ही ड्यू डेट मान लेंगे। दूसरी कंडीशन, अगर कोई आकस्मिक अवकाश किसी राष्ट्रीय पुरुष की मृत्यु में, आ, कई बार हड़ताल के टाइम किसी अनिश्चितता के कारण मान लीजिए कोई आकस्मिक अवकाश आ जाता है, तो इस कंडीशन में उसकी अगली तिथि को, यानी कि 30 सितंबर के बाद की जो तिथि है 1 अक्टूबर की, उसको हम जो विपत्र की देय तिथि है वो मानेंगे। तो जब भी हम अनुग्रह दिवस या परिपक्वता तिथि की कैलकुलेशन करें तो इन सब जो नियम है इनको फॉलो करते हुए ही हमको कैलकुलेशंस करनी है। आइए इससे संबंधित कुछ क्रियात्मक प्रश्नों को हल करें।
निम्न दशाओं में विपत्र की देय तिथि की गणना कीजिए। बिल की तिथि पहला 1 जनवरी 2007, बिल की अवधि तीन माह। दूसरा 30 अप्रैल 2007 बिल की तिथि, बिल की अवधि दो माह। तीसरा बिल की तिथि 29 जनवरी 2007, बिल की अवधि एक माह। चौथा बिल की तिथि 31 जनवरी 2007, बिल की अवधि एक माह। पांचवा बिल की तिथि 30 जून 2007, बिल की अवधि तीन माह। पांचवा बिल की तिथि 1 जुलाई 2007, बिल की अवधि छह माह। सातवां बिल की तिथि 30 जून 2007, बिल की अवधि दो माह। आठवां बिल की तिथि 27 नवंबर 2007, बिल की अवधि तीन माह। यहाँ पर क्योंकि हमने देखा कि किस प्रकार हम देय तिथि की गणना करते हैं, जितनी माह की अवधि का बिल लिखा गया है उतनी हम कैलकुलेशन करते हैं। लेकिन एक चीज हमको यहाँ पर ध्यान रखना है कि अनुग्रह दिवस को ध्यान में रखते हुए ही हमको देय तिथि की गणना करनी है। यानी जब बिल की तिथि अवधि जो है वो समाप्त हो रही है उससे तीन दिन एक्स्ट्रा हमको यहाँ पर जोड़ लेना है, इस बात का हमको विशेष ध्यान रखना है। तो पहला, जबकि बिल की तिथि 1 जनवरी 2007 है और ये जो बिल है ये तीन माह की अवधि के लिए लिखा गया है, तो एक बात का तो हमको यहाँ पर ध्यान रखना है कि ये 1 जनवरी है, यानी कि जनवरी मंथ को हमको पूरा का पूरा कैलकुलेट करना है। तो पूरी की पूरी जनवरी, पूरी फरवरी और पूरी मार्च इस तीन माह की अवधि के अंतर्गत शामिल हो जाएगा। लेकिन हम इस थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद तीन दिन और ऐड कर देंगे अनुग्रह दिवस के रूप में। तो अगर हम तीन दिन और आगे बढ़ा दे एक अप्रैल की तिथि से, तो 4 अप्रैल 2007 जो होगा वो इस फर्स्ट पॉइंट के लिए बिल की देय तिथि कहलाएगी। दूसरा पॉइंट हम देख रहे हैं 30 अप्रैल 2007 बिल की तिथि है और दो माह की अवधि के लिए ये बिल लिखा गया है। तो 30 अप्रैल 2007 से, क्योंकि अप्रैल यहाँ पर समाप्त हो गया है और दो माह की अवधि का बिल है, तो अप्रैल को छोड़ते हुए हम मई और जून दो माह को शामिल करेंगे और साथ में हम उसमें तीन दिन अनुग्रह तिथि भी अगर जोड़ देते हैं तो 3 जुलाई 2007 इसकी देय तिथि हो जाती है। उसके बाद 29 जनवरी 2007 एक माह की अवधि का विपत्र है, तो ये पूरा का पूरा 29 फरवरी तक आ जाएगा। और क्योंकि यहाँ पर तीन दिन का अगर हम अनुग्रह दिवस जोड़ देते हैं तो यहाँ हम देख रहे हैं कि 28 फरवरी तक ये आएगा और उसके बाद फिर तीन दिन का हम उसमें अनुग्रह दिवस जोड़ेंगे तो 3 मार्च 2007 इसकी देय तिथि हो जाएगी।
फोर्थ पॉइंट में हम देख रहे हैं कि 31 जनवरी 2007 जो है वहाँ पर एक माह की अवधि का विपत्र लिखा गया है। तो क्योंकि जनवरी जो है वो पूरा निकल चुका है, एक केवल फरवरी तक ही हम उसका आ, केवल फरवरी जो है वो एक माह की अवधि का को ही हम मानेंगे देय तिथि, और उसमें हम तीन दिन अनुग्रह दिवस अगर जोड़ देते हैं तो 3 मार्च 2007 इसकी देय तिथि कहलाएगी। इसी प्रकार पांचवा जो पॉइंट है जिसमें 30 जून 2007 को अनुग्रह दिवस को बिल की तिथि दी गई है, तो 30 जून यानी जून पूरा कंप्लीट निकल चुका है। जुलाई से हम इसको तीन माह तक काउंट करेंगे, यानी पूरी की पूरी जुलाई, अगस्त और पूरा सितंबर कंप्लीट अगर कर देते हैं और उसके बाद कंप्लीट सितंबर के बाद तीन दिन और जोड़ देते हैं अनुग्रह दिवस के रूप में, तो 3 अक्टूबर जो है वो उसकी देय तिथि कहलाएगी। सिक्स पॉइंट में हम देख रहे हैं 1 जुलाई को विपत्र लिखा गया है और छह माह की अवधि का विपत्र है। अब हमको बहुत सावधानी से देखना है क्योंकि 1 जुलाई को लिखा गया है, यानी जुलाई पूरा का पूरा इसमें इंक्लूड हो जाएगा। तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और पूरा का पूरा दिसंबर इसके अंदर शामिल हो जाएगा छह माह में। और उसके बाद हम इसमें तीन दिन अनुग्रह दिवस जोड़ देंगे तो 3 जनवरी 2008 जो है वो इसके लिए देय तिथि हो जाएगी। उसके बाद हम देख रहे हैं 30 जून 2007 को दो माह की अवधि का विपत्र लिखा गया है। तो क्योंकि 30 जून है यानी जून पूरा निकल चुका है, अब हमको दो माह में जुलाई और अगस्त को शामिल करना है, तो जुलाई और अगस्त को हम ऐड करेंगे और तीन दिन हम इसमें अनुग्रह दिवस को इकतीस इकतीस अगस्त एक और दो सितंबर को अगर हम हटा दें तो तीन सितंबर को जो है इसका बिल की देय तिथि की गणना की जाएगी। इसी तरह दिया गया है 27 नवंबर 2007 को एक विपत्र लिखा गया है तीन माह की अवधि का। तो तीन माह की अवधि का है तो 27 नवंबर से 27 दिसंबर एक माह हो जाएगा, 27 दिसंबर से 27 जनवरी दूसरा माह हो जाएगा और 27 जनवरी से 27 फरवरी जो है वो तीसरा माह हो जाएगा। और फिर इसमें अगर हम तीन दिन अनुग्रह दिवस जोड़ दें तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि 2 मार्च 2008 वो अवधि होगी जबकि बिल की देय तिथि होगी।
निम्न दशाओं में विपत्र के देय तिथि को ज्ञात कीजिए। पहला, आहरण की तिथि 31 मार्च 2008, स्वीकृति तिथि 2 फरवरी 2008, बिल की तिथि एक माह तिथि के बाद। दूसरा, 29 जनवरी 2008, स्वीकृति की तिथि
3 फरवरी 2008, बिल की अवधि 30 दिन तिथि के बाद। तीसरा, आहरण की तिथि 29 जनवरी 2008, स्वीकृति तिथि 2 फरवरी 2008, बिल की अवधि दो माह तिथि के बाद। चौथा, आहरण की तिथि 12 जुलाई 2008, स्वीकृति की तिथि 14 जुलाई 2008, बिल की अवधि एक माह तिथि के बाद। पांचवा, आहरण की तिथि 27 जून 2008, स्वीकृति की तिथि 28 जून 2008, बिल की अवधि तीन माह तिथि के बाद। फर्स्ट पॉइंट में हम देख रहे हैं कि आहरण की जो तिथि है वो 31 मार्च 2008 की है और स्वीकृति दी गई है 2 फरवरी 2008 को। एक माह की अवधि का बिल है। इस कंडीशन में 2 फरवरी 2008 के बाद सिर्फ एक माह का ये बिल है, तो ये हमारा जो बिल है ये फरवरी के लिए सिर्फ है और मार्च में इसका हमको भुगतान करना है। 29 फरवरी को अगर इसकी अवधि समाप्त हो जाती है तो उसमें हम तीन दिन साथ में जोड़ देते हैं और 3 मार्च को इसका भुगतान प्राप्त यानी कि देय तिथि मानी जाएगी। दूसरी कंडीशन में हम देख रहे हैं कि आहरण की तिथि है उनतीस जनवरी 2008 और स्वीकृति की तिथि है 3 फरवरी 2008। बिल की अवधि को 30 दिन के तिथि के बाद माना गया है। इस कंडीशन में अगर 3 फरवरी को ये विपत्र स्वीकृत हुआ है और ऐसी कंडीशन में 30 दिन की अवधि अगर दी जाती है तो विपत्र पर जो देय तिथि होगी वो इसके एक महीने के बाद यानी कि 30 दिन के बाद होगी, जो कि 3 मार्च 2008 होगी। तीसरी कंडीशन में आहरण की तिथि 29 जनवरी 2008 है और स्वीकृति की जो तिथि है वो यहाँ पर दी गई है 2 फरवरी 2008 और दो माह बाद अगर ये विपत्र स्वीकृत हो जाता है तो इसकी स्वीकृति की अवधि हो जाएगी यहाँ पर 2 फरवरी 2008 से 2 मार्च 2008 एक माह और उसके बाद 2 मार्च 2008 से 2 अप्रैल 2008 दूसरा माह हो जाएगा। अब यहाँ पर क्योंकि एक अप्रैल जो है वो बैंक बंद रहने की तिथि है, इसलिए एक दिन पहले यहाँ पर क्योंकि केवल दो माह की अवधि दी गई है यानी कि थर्टी फर्स्ट यानी कि एक अप्रैल को इसकी तिथि समाप्त हो जाती है, लेकिन क्योंकि एक अप्रैल को बैंक की सार्वजनिक छुट्टी रहती है इसलिए एक दिन पहले, जैसे कि हमने देखा वीडियो में कि अगर कोई सार्वजनिक छुट्टी घोषित हो जाती है तो एक दिन पहले ही अवकाश मान लिया जाएगा, तो एक दिन पहले ही देय तिथि मान ली जाएगी, इसलिए इस विपत्र की देय तिथि 31 मार्च 2008 को मानी जाएगी।
तीसरी कंडीशन में हम देख रहे हैं कि स्वीकृति की तिथि दी गई है 14 जुलाई 2008 और एक माह के बाद इसकी स्वीकृति है, यानी कि यानी कि 15 अगस्त 2008 इसकी स्वीकृति इसकी देय तिथि मानी जाएगी। लेकिन क्योंकि 15 अगस्त को सार्वजनिक अवकाश होता है और ऐसी कंडीशन में हमने देखा कि जब भी सार्वजनिक अवकाश होता है तो विपत्र की जो देय तिथि होती है वो एक दिन पहले की हो जाएगी। तो यहाँ पर हम विपत्र की देय तिथि 14 अगस्त 15 अगस्त के स्थान पर 14 अगस्त को मान सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट पे हम देख रहे हैं कि 28 जून इसके विपत्र की स्वीकृति की तिथि है और तीन माह की का ये विपत्र है। तो हम यहाँ पे देखेंगे 28 जून से 28 तो यहाँ पे हम देखेंगे 28 जून से 28 जुलाई की अवधि एक महीने की हो गई। 28 जुलाई से 28 अगस्त की अवधि दो महीने की हो गई और 28 अगस्त से 28 सितंबर की जो अवधि है वो तीन महीने की कंप्लीट हो गई और फिर 29 सितंबर हम इसके लिए देय तिथि मान सकते हैं। निम्नलिखित दशाओं में बिल की देय तिथियाँ क्या होंगी? पहला, आहरण की तिथि 28 सितंबर 2008, स्वीकृति की तिथि 1 अक्टूबर 2008, बिल की अवधि दो माह दर्शन के बाद। दूसरा, 23 दिसंबर 2008 आहरण की तिथि, स्वीकृति की तिथि 24 दिसंबर 2008, बिल की अवधि एक माह। तीसरा, आहरण की तिथि 2 फरवरी 2009, स्वीकृति की तिथि 3 जनवरी 2009, बिल की अवधि मांग 24 जनवरी 2009 को की गई। चौथा, आहरण की तिथि 5 जनवरी 2009, स्वीकृति की तिथि 6 जनवरी 2009, बिल की अवधि मांग 24 जनवरी 2009 को की गई। पांचवा, 10 जनवरी 2009, स्वीकृति की तिथि 11 जनवरी 2009, बिल की अवधि मांग 24 जनवरी 2009 को की गई। यहाँ पर हम फर्स्ट कंडीशन में देख रहे हैं कि स्वीकृति की जो तिथि है वो 1 अक्टूबर 2008 है। अब ऐसी कंडीशन में दो माह बाद ये दर्शनार्थ बिल है, हमने देखा कि जिस दिन वो प्रस्तुत किया जाएगा उस दिन वो देय होगा। हालाँकि इसमें हम अनुग्रह दिवस भी जोड़ देते हैं, तो ये हो जाता है 1 अक्टूबर से 1 नवंबर एक माह, 1 नवंबर से 1 दिसंबर दूसरा माह, और अगर हम इसमें तीन दिन जोड़ देते हैं तो कुल मिलाकर 4 दिसंबर 2008 इसकी देय तिथि हो जाएगी।
दूसरे कंडीशन में हम देख रहे हैं 24 दिसंबर 2008 जो है वो स्वीकृति की तिथि है और एक माह का ये बिल है तो 24 दिसंबर 2008 के बाद 25 जनवरी 2009 को, को इसकी तिथि समाप्त हो जाएगी और 25 दिसंबर 2009 को ये देय होगा। 1 जनवरी 2009 का लिखा हुआ तीसरा विपत्र, जबकि ये आ, मांग का समय इसका दिया गया है 24 जनवरी 2009, तो क्योंकि ये सारे दर्शनार्थ बिल हैं, जिस दिन ये प्रस्तुत किए जाएँगे, हम ऐसा मान रहे हैं यहाँ पर कि दर्शनार्थ बिल है, जिस दिन प्रस्तुत कर दिए गए उसी दिन इस पर देय राशि राशि जो है वो देय हो जाती है। तो क्योंकि ये 24 जनवरी 2009 को प्रस्तुत किए गए हैं तो उसी दिन इसकी राशि का भुगतान किया जाना चाहिए। ठीक इसी तरह फोर्थ पॉइंट में हम देख रहे हैं कि 6 जनवरी 2009 का ये बिल है और इसको मांग के लिए प्रस्तुत किया गया है 24 जनवरी 2009 को, तो ये भी क्योंकि जिस दिन प्रस्तुत किया जाएगा उसी दिन इस पर बिल पेमेंट होना जरूरी होता है, तो 24 जनवरी 2009 ही इसकी भुगतान तिथि भी मानी जाएगी। और तीसरा विपत्र जो कि 11 जनवरी 2009 को दिया गया है, लिखा गया है, जो कि 11 जनवरी 2009 को स्वीकृत किया गया है, इसके बिल की मांग की जो अवधि है वो है 24 जनवरी 2009, तो जिस दिन ये मांगा जाएगा बिल उसी दिन इस पर देय राशि राशि देय होगी, तो इसकी भुगतान तिथि यानी देय तिथि भी 24 जनवरी 2009 ही मानी जाएगी।